मैं सभी का स्वागत करता हूं physics gyaan mukesh nayak चैनल पे। आज बच्चों बहुत मजा आने वाला थर्ड पार्ट है हमारा mhtcet Eklavya batch, और इस बैच के हीरो है dinesh sir और mukesh sir. मैथ्स और physics स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग, centripetal force and centrifugal force. आज इस पे हम लोग पहले कॉन्सेप्ट बताएंगे, साथ में कुछ जो एमसीक्यूज इंपॉर्टेंस है वो लेने वाले हैं। फिलहाल में हम लोग धीमे धीमे चल रहे हैं, बाद में हम लोगों को कुछ जेडब्ल्यू मेंस एडवांस नीट इसके सवाल उठाने, लेकिन पहले हमारा रास्ता कैसा होगा बच्चों, एकदम स्लो चलते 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 थोड़ा फास्ट चलेंगे, बाद में थोड़ा थोड़ा दौड़ेंगे, बाद में बहुत जोर से दौड़ने वाले, ठीक है ना। तो चलो बच्चों हम लोग मिल्खा सिंह जैसे भागना है बाद में, ओके। तो चलो बच्चों, सबसे मेन मैं आप लोगों को बताना बहुत ही जरूरी समझता हूं, जब भी मेरा लेक्चर देख रहे हैं आप लोगों को, जब मैं क्वेश्चन दे रहा हूं तब आपको क्लोज करना है इसे, और पेन और नोटबुक लेना है, पहले सॉल्व करके देखना। बहुत इजी इजी सवाल है, मैं आपको आदत लगाने की कोशिश कर रहा हूं। बाद में बच्चों पंद्रह दिन के बाद, नियर अबाउटली दस पंद्रह जनवरी के बाद हम थोड़ा सा आपको सताने की कोशिश करने वाले हैं। क्या तैयार है आप लोग सताने के लिए? क्योंकि मैं थोड़ा हार्ड ट्रिकी क्वेश्चन दूंगा आपको, ठीक है ना। तो सेंट्रीपिटल और centrifugal force क्या है, इसके ऊपर थोड़ा सा बात करते हैं। बच्चों मैंने आप लोगों को इसके पहले बताया था कि कोई भी अगर, अगर पार्टिकल circular motion में मूव होता हो तो यहां पे आपको पता है कि इस वेलोसिटी के डायरेक्शन चेंज होने से, वेलोसिटी के डायरेक्शन चेंज होने से, वेलोसिटी के डायरेक्शन चेंज होने से, मतलब बच्चों यहां पे हमारी जो ये वेलोसिटी बच्चों, इसका डायरेक्शन चेंज होने के कारण मैंने बोला था आप लोगों को कि एक एक्सेलरेशन होने वाला है, और इस एक्सेलरेशन का हम लोग देने वाले हैं नाम सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन। सही है बच्चों? किसके कारण बच्चों? ये वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज होने से जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होता है उसका नाम सेंट्रीपेटल एक्सेलरेट। बच्चों मैंने बोला था ना वेलोसिटी चेंज होना, गड्डी का नाम लिया था, याद है? गड्डी ऐसी बूम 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 चलती है कि नहीं बच्चों? तो वो जो है एक्सेलरेशन, हम्म, इसलिए हमारी स्पीड चेंज होती है। अच्छा, लेकिन जो गोल पार्टिकल घूमे उसमें श्योर शॉट हंड्रेड परसेंट हमेशा एक एक्सेलरेशन होगा, उसका नाम सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा। समझे मेरे भाई लोग? समझ में आ रहा है? कमेंट में कमेंट डालो है यार, मैं आंसर देने वाला, टेंशन मत लेना, ठीक है। उसके बाद में आप लोगों को दूसरी एक, मतलब ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, लेकिन वो टुवर्ड द सेंटर होती है, टुवर्ड द सेंटर होती है, टुवर्ड द सेंटर होती है, टुवर्ड द सेंटर. इसको रेडियल एक्सेलरेशन भी कहा जाता है, रेडियल एक्सेलरेशन, है ना, क्योंकि अलोंग द रेडियस है, अलोंग द रेडियस है, इसलिए बच्चों सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन को हम लोग एक नाम दे सकते हैं, क्या? रेडियल एक्सेलरेशन। वाह वाह वाह, क्या बात है सर। इसको ए आर भी लिख सकता हूं और साथ में ए सी भी लिख सकता हूं।
हाँ, अगर इसका मैग्नीट्यूड चेंज हो, जैसे मैंने कल लिया था 5 मीटर पर सेकंड, यहां पे लिया था 10 मीटर पर सेकंड, यहां पे 15 मीटर पर सेकंड, यहां पे 20 मीटर पर सेकंड। अगर ये मैग्नीट्यूड चेंज हो तो इसका नाम दिया था हमने टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, एटी। कौन सा बच्चों, कौन सा कौन सा कौन सा कौन सा कौन सा कौन सा? टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। लेकिन इसकी कोई बात नहीं करेंगे, हम लोगों को सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का जो फार्मूला लिखा था उसको ए आर बोलेंगे। एक लिखा था वी स्क्वायर बाय आर, दूसरा लिखा था आर ओमेगा स्क्वायर और तीसरा लिखा था वी ओमेगा। दिखाई दे रहा है मेरे भाई लोग? खुश है सब लोग? खुश है, खुश है सब लोग, खुश है? समझ में आ रहा है? ये तीन फार्मूले लिखे थे, इन तीन फार्मूले का आज हम लोगों को यूज लेना है। मुझे बताओ बच्चों, ये एक्सेलरेशन क्यों प्रोड्यूस हो रहा है? आ, अरे भैया आपके पास गड्डी है, टू व्हीलर गड्डी, अरे लड़की लोग होंगे तो स्कूटी तो चलाते होगे ना, क्या करते हो आप स्कूटी को? एक्सेलरेशन, एक्सेलरेटेड चलाते हो। अरे भैया ये जो एक्सेलरेशन जो कर रहे हो, क्या लग रहा है उसके लिए? फोर्स। क्या लग रहा है? Force. M A, Newton law पढ़ा होगा ना, और लॉज ऑफ मोशन में पढ़ा है ना, टेंथ में भी पढ़ा है। तो एक्सेलरेशन का जो डायरेक्शन है वही फोर्स का डायरेक्शन होगा। अब बोलेंगे सर कैसे है, कैसे? अरे फोर्स का जो डायरेक्शन हो या एक्सेलरेशन बोलो, या एक्सेलरेशन का जो डायरेक्शन हो फोर्स बोलो। फोर्स के देखो हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, rotational dynamics. डायनामिक्स मतलब किसके कारण, किसके कारण फोर्स लग रहा है, है ना। ये एक्सेलरेशन किसके कारण हो रहा है? फोर्स लगाने के कारण। आ, मजा आ गया, आ गया कि नहीं भैया? अरे एक्सेलरेशन क्यों हो रहा है? फोर्स। और फोर्स एक्सेलरेशन जिस डायरेक्शन में हो उस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हैं ना, ऐसे जुम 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 लगा रहे कि नहीं? बात समझ में आ रही है बच्चों? यही है हमारा centripetal force. कौन सा? Centripetal force. और ये जो फोर्स है बच्चों, यहां पे इसके फार्मूले तैयार कर सकता हूं। कैसे? देखो एम ए क्या formula V square by R, तीसरा होगा formula F is equal to M R omega square, और जो लास्ट वाला फार्मूला एम वी ओमेगा। ये तीन फार्मूले बच्चों, और ये मैग्नीट्यूड के फॉर्म में है, नहीं ये वेक्टर फॉर्म में नहीं लिख सकते, क्यों बताऊंगा मैं, ठीक है बच्चों। ये तीन फार्मूले से हम लोग अब कोई भी मैथमेटिकली जितने भी एमसीक्यूज होंगे वो सॉल्व करेंगे। मेरी बात समझ में आ रही है? बहुत सिंपल वे से बताया मैंने कि centripetal force मतलब जो फोर्स सेंटर की तरफ हो, जो फोर्स सेंटर, जैसे एक्सेलरेशन सेंटर की तरफ हो उसी डायरेक्शन में हमारा फोर्स होगा। इसलिए जो एक्सेलरेशन का डायरेक्शन टुवर्ड है तो फोर्स का डायरेक्शन टुवर्ड, फोर्स का डायरेक्शन टुवर्ड, फोर्स का डायरेक्शन टुवर्ड, फोर्स का डायरेक्शन टुवर्ड द सेंटर। लेकिन बच्चों ये जो centripetal force है ये खुद कोई, खुद का कोई ओरिजिन नहीं है, खुद ओरिजिनल फोर्स नहीं है। सर क्या डुप्लीकेट फोर्स होता है? आदमी जैसे भी डुप्लीकेट हाँ होते हैं। कैसे बताता हूं बच्चों। क्या है ये जो फोर्स है ना, ये फोर्स लगने के लिए कोई रीजन होगा, कोई उसके लिए हम लोग कारण बताएंगे। जैसे कि मुझे बताओ, आ, हम लोग देखो ये है न्यूक्लियस और ये है इलेक्ट्रॉन्स, ये गोल घूम रहा है। क्यों बच्चों? यहां पे निगेटिव चार्ज है या पॉजिटिव, यहां पे इसको अट्रैक्ट करेगा टुवर्ड द सेंटर, देखो टुवर्ड द सेंटर, और इस फोर्स को कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। मेरी बात समझ में आ रही है? मुझे बताओ ये जो फोर्स लगा रहा है किसका, कौन फोर्स है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ये टुवर्ड द सेंटर लग रहा है। इसीलिए देखो जो चीज गोल घूमे वहां पे centripetal force लगानी, कहीं भी कोई भी, जैसे कि electron revolve around the nucleus, centripetal force है, लेकिन कौन सा फोर्स प्रोवाइड कर रहा है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कर रहा है। मेरी बात समझते होगी बच्चों। नेक्स्ट, और जैसे कि यहां पे आपका हाथ है सुंदर सा, और यहां पे एक रस्सी है, पत्थर फेंक रहे और उसको घुमा रहे ऐसे जुम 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 जुम, समझे क्या? तो ये जो गोल घूम रहा है तो इस पे कौन सा टेंशन आ रहा है बच्चों? क्या आ रहा है? टेंशन आ रहा है, स्ट्रिंग के ऊपर टेंशन आ रहा है। और टेंशन हमेशा उस चीज पे बैठ के छतरी ओपन करना ऐसे, मतलब जैसे कि ये मेरी चीज है तो इसके ऊपर छतरी ओपन करो, देखो देखो ये यहां पे भी छतरी ओपन किया, जो रस्सी है यहां पे ये रस्सी थी, छतरी ओपन कर दी मैंने, तो ये टेंशन की फोर्स है। इस टेंशन के कारण ये centripetal force प्रोवाइड हो रहा है बच्चों। जैसे कि earth revolve around the sun, यहां पे हमारा सन है छोटा सा नासा, और ये अर्थ गोल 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 घूम रही है। क्यों अर्थ गोल घूम रही बच्चों? यहां पे एक फोर्स है, एक ग्रेविटेशन फोर्स है, और ये ग्रेविटेशन है ना, ग्रेविटेशन फोर्स प्रोवाइड कर रहा है centripetal force. हाँ, गोल घूमते तब हम लोग फोर्स लगाते हैं, कौन सी? Centripetal force. Centripetal force किसके कारण होती है? तो कोई और रीजन हो सकता है, जैसे कि बच्चों यहां पे टेंशन के कारण, यहां पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के कारण, यहां ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण। आ, अच्छी बात है सर। और वो हमेशा उसका जो फोर्स होता है, नेट फोर्स होता है toward the centre. Net sir क्यों वो नेट बोल रहे? मुझे बता बच्चों, अगर इस रस यहां पत्थर पे आप लोग बैठ गए, देखो यहां पे दो वे है, मुझे लग रहा है कि इसको टुवर्ड बांध के रखा इसलिए गोल घूम रहा है। और देखो आप लोग कौन से आंखों से देख रहे हैं सर? आंख एक होती है, हाँ <laughs> है ना। यहां पे जो बैठे वाला, यहां पे जो बंदा बैठे वाला है उसको लग रहा है कि मैं गिर जाऊं, डर लगता है उसको, लगे क्या कि नहीं? लेकिन मुझे लग रहा है यार इसको तो बांध के रखा है इसलिए गोल घूम रहा है, समझे क्या? इसको तो डर लगता होगा ना, इस पत्थर पे जो खड़ा है इसमें घुमा रहा हूं और इस पत्थर पे जो खड़ा है वो बंदा लग रहा है और मैं गिर जाऊं, डर लग रहा है इसको, डर के मारे बहुत परेशान है बच्चा। तो ये जो है यहां पे इसको लग रहा है यहां फोर्स लग रहा है, लेकिन रिजल्टेंट सबसे ज्यादा ये फोर्स लग रहा है, इसलिए इसको मैं होल्ड करके रख रहा हूं, पकड़ के रख रहा हूं। तो जो नेट फोर्स हो, net force toward the Centre of the circle along the radius is called as centripetal force. सबसे मेन बच्चों इसके ऐसा यूनिट न्यूटन होती है, सिंपल है, ये बताने की काम नहीं है, न्यूटन है, डायमेंशन होता है M one L one T minus two, simple simple फर्ज इस बात है। एग्जाम्पल समझ में आ गया बच्चों, ये तीनों एग्जाम्पल दे सकते हैं। अब वेक्टर फॉर्म में लिखने की बारी, अब वेक्टर फॉर्म में लिखने की बारी बच्चों, ये मैग्नीट्यूड है। अब मैं इसको वेक्टर लिखूंगा तो देखो F vector M V square by R, यहां पे आर स्क्वायर लिख के आर यूनिट वेक्टर लिख सकता हूं, लेकिन माइनस साइन देना है। क्यों सर? क्योंकि रेडियस का डायरेक्शन बच्चों अवे होता है और हमारी फोर्स टूवर्ड है, इसलिए माइनस साइन आ गया। यहां पे भी लिख सकता हूं एफ, यहां पे minus M omega square R, vector लिखना है तो माइनस साइन लिखो। क्यों बच्चों? क्योंकि फोर्स है टूवर्ड के तरफ और रेडियस का डायरेक्शन होता है, कल ही मैंने बताया सेंटर से अवे होता है पार्टिकल के तरफ, इसलिए माइनस साइन दे सकते हो। समझ में आ रहा है? वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो ऐसा क्यों लिख रहा हूं, तो समझ में आ रहा है बच्चों। सेम कहानी सेंट्रीफ्यूगल के लिए है। मैं इन सभी गंदी चीजों को मिटा रहा हूं, इतना गंदा कोई बोर्ड करता है सर दुनिया में? हाँ हाँ ना नायक सर। चलो तो आगे बढ़ रहा हूं बच्चों मैं। चलो centrifugal force देखेंगे। सेम है बच्चों, समझो इस बंदे को मैंने अभी अभी जैसे बता दिया था, ये आपका सुंदर सा हाथ है, मेरे बहुत अच्छी पेंटिंग है। यहां पे ये जो बंदा बैठा है, इस बंदे को लग रहा है क्या, इस बंदे को जब भी मैं घुमा रहा हूं तो इस बंदे को डर लग रहा है कि मैं यहां पे अवे जा रहा हूं। डर लगेगा कि नहीं बच्चों? सबसे मेन ये जो सेंट्रीफ्यूगल है, सेंट्रीफ्यूगल जो है फोर्स, ये इसमें दो फोर्स होते हैं। एक होता है बच्चों इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस, एक होती है non inertial frame of reference. Inertial frame of reference मतलब बच्चों जिसमें एक्सेलरेशन जीरो हो, जिसमें v कांस्टेंट हो, मतलब सर जिसकी स्पीड कांस्टेंट चल रही है, जूम जूम एकदम फिक्स है, मतलब वेलोसिटी चेंज ना होना, उसका एक्सेलरेशन जीरो होगा। जहां एक्सेलरेशन हो उसको non inertial frame of reference कहते हैं। मतलब जो कोई चीज हमेशा स्पीड बदलती रहती है बदलती रहती है, वो non inertial frame of reference है। तो यहां पे जो बंदा खड़ा है बच्चों, इसको डर लग रहा है यहां गिरने का, और ये गिरने का डर लग रहा है, एक्चुअली गिर रहा है क्या है नहीं, जैसे गड्डी हम लोग टर्न पे लेते जुप, तो हम लोग इधर पुशअप होते हैं, वो जो फोर्स होती है इसको centrifugal force बोलना है। Away from the centre of the circle, मतलब ये सेंटर सेंटर है बच्चों, ये अवे अवे, और इसी को बच्चों सूडोस फोर्स भी कहते हैं। कौन सा? सूडोस फोर्स भी कहते हैं, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंस है, यहां पे जो फोर्स होगी वो हमारी, देखो ये सूडोस फोर्स है, ठीक है, जो अवे होती है, ध्यान देना है, जब अवे हो तब सूडोस फोर्स, अवे हो तब सूडोस फोर्स, ठीक है। ये अंदर नहीं, ये बाहर जैसे कि ये इमेजिनरी फोर्स है, इसको सूडोस फोर्स इमेजिनरी फोर्स भी कहा जाता है। बच्चों फार्मूले सेम होंगे यार, खाली वेक्टर फॉर्म में ये माइनस देने की जरूरत नहीं है। क्यों? अरे ये एक्सेलरेशन तो कर रहा है, और ये जो एक्सेलरेशन कर रहा है, दोबारा एक्सेलरेशन किसके कारण तैयार हुआ बच्चों? फोर्स के कारण, एम ए। तो यहां पे हम लोग F is equal to M V square divide by R, M R omega square, M V omega. Only vector form में माइनस लगता नहीं है, क्योंकि ये भी अवे और रेडियस भी अवे, इसलिए सेम फार्मूले है, ठीक है। इसका एग्जांपल आप लोग गड्डी में जब टर्न लेते हैं तब का एग्जांपल दे सकते हो। चलो हम लोग एमसीक्यूज की तरफ आप आगे बढ़ेंगे। चलो वन टू थ्री फोर, सबसे पहले कौन कर रहा है सॉल्व? चलो फटाफट आंसर होना चाहिए मुझे। चलो फर्स्ट, चलो किसका आंसर दे रहे, तब तक सेकंड भी करना है। चलो मैं सॉल्व करके दे रहा हूं, टाइम पास नहीं होना चाहिए क्योंकि वीडियो भी छोटा होना चाहिए। चलो तो आंसर में सबसे पहले क्या दिया, टेंशन। टेंशन तो देखो 6.4 newton, a load at a lower end of a string is, lower end string is, mass दिया, इसका मतलब 0.1 केजी। बच्चों इसको हम लोग ten raise to minus one K G ऐसे ट्रांसफर कर सकते, ठीक है। The length of a string is, length मतलब आर, रेडियस होगा ना बच्चों, गोल घूम रही है चीज, 6 मीटर। आपको ओमेगा निकालना है, मतलब बच्चों किसी के हाथ में एक रस्सी है, उस रस्सी की लेंथ है मेरे पास 6 मीटर और ये छोटा सा जो मास दिख रहा है वो 0.1 केजी है। वेरी गुड सर। ये गोल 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 घूम रही है, क्यों गोल घूमते बच्चों? centripetal force है इसलिए। और इस स्ट्रिंग पे जो टेंशन आ रहा है वो आ रहा है 6.4 न्यूटन। बच्चों टेंशन के कारण फोर्स तैयार हुई सेंट्रिपिटल, तो इसको टेंशन के जगह पे आप लोग एम आर ओमेगा स्क्वायर लगवा सकते हो। सर क्यों? अरे बच्चों F is equal to M R omega square, ये फोर्स किसके कारण लगी? टेंशन, इसलिए टी लिख सकते हैं। आ, चलो सर इसको लिखा 6.4, मास है मेरे पास ten raise to minus one, R कितना है सर 6, मुझे ओमेगा स्क्वायर निकालना है। चलो फटाफट, तो ओमेगा स्क्वायर ये इधर 6.4, ये डिवाइड 6 into ten raise to minus one, अगर ये ऊपर गए तो ये होगा प्लस, करेक्ट है सर। डिवाइड का न्यूमरेटर गया तो प्लस होता पावर, ये सिक्स, मतलब बच्चों सिक्सटी फोर हो गया। अरे दस से मल्टीप्लाई करो ना, सिंपल, डिवाइड बाय सिक्स, तो ये हो गया अप्रोक्सीमेटली सिक्स टेन जा टेन ही रखते हैं। यहां पे ओमेगा ये स्क्वायर गया तो ये रूट में होगा। बच्चों हमारे पास पॉइंट में कोई आंसर यहां पे दिया नहीं है, मतलब बच्चों ये अप्रोक्सीमेटली इसको माना गया है थ्री। क्यों? अरे थ्री का स्क्वायर नाइन, ये टेन है, अप्रोक्सीमेटली आंसर आते हैं। मुझे ये पढ़ाना इसमें, इसी को कहते हैं भैया फास्ट कैलकुलेशन करना। ये करने की जरूरत नहीं थी। देखो अगर आपका दिमाग सही बहुत शार्प है, हाँ सर हम शार्प है, तो क्या करते, इसको इधर लाके डायरेक्ट सिक्सटी फोर करते। अरे डायरेक्ट ये ten raise to minus one अगर इधर आता है तो ये डिवाइड जाके ऊपर जाने की क्या जरूरत है। आप लोग नादान नहीं है, थोड़ा सा हम लोग देखो पुशअप कर रहे हैं तो sixty four divided by six ten approximately answer देख के बोलना है। आंसर आंसर देखा मैंने, अरे यहां पे पॉइंट का कोई मसला नहीं है, तो टेन का रूट थ्री होगा, खत्म किस्सा। ऐसे ही चलते बच्चों। चलो एक साइकिलिस्ट है बच्चों, turn around the curve at fifteen miles per hour, समझे? इफ क्या बोला है, turns at double speed the tendency to overturn is. बच्चों पहला क्वेश्चन आया था किसमें, mhtcet 2008 में। ये क्वेश्चन आएगा ए एफ एम सी, मतलब बच्चों नीट कहेंगे आजकल हम लोग इसको, नीट जैसी एग्जाम होती है नीट। पहले एक आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज था पुणे में, इस कॉलेज के एग्जाम में दो हज़ार तीन में सवाल आ चुका है। चलो अब देखो उसके अंदर बहुत सिंपल है, सेंट्रीपिटल गोल घूम रही एक चीज, सही बच्चों, M square dot बार लिखेंगे। अब मुझे बताओ मास नहीं है, आर नहीं है, कुछ नहीं है, ओनली स्पीड और इनका मतलब force is directly proportional V square. और हमने स्पीड कितने से चेंज कर दी, डबल। तो डबल बच्चों यहां पे टू का स्क्वायर मतलब F is equal to four लिख सकता हूं, मतलब फोर मतलब डबल होंगे नहीं, हाफ होंगे नहीं, अनचेंज नहीं, क्या होगा, है ना, क्वाड्रल होगा, मतलब बच्चों फोर टाइम्स ज्यादा होगा यहां पे हमारा फोर्स। कितना सिंपल है सर, ओरली भी आंसर दे सकते हैं डायरेक्टली या फिर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वी, वी का स्क्वायर टू, क्योंकि बच्चों टू ए टू का स्क्वायर फोर, खत्म किस्सा यार। इतने सिंपल सिंपल एग्जांपल आ चुके हैं एग्जाम में, चेकआउट करो, मैं प्रूफ दे रहा हूं यहां पे। चलो फटाफट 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 सॉल्व का, सॉल्व करना का, चलो कितने लोग कर रहा है सर। देखो पहला क्वेश्चन से बच्चों, a string break if it is tension exceed, tension exceed होगा टेन न्यूटन, देखो मैं इसको गोल करता हूं, टेन न्यूटन मतलब टेंशन टी दी वाला है। और स्टोन ऑफ मास, मास दी वाला है ढाई सौ ग्राम, उसको एसआई यूनिट में कन्वर्ट करना है। Tied to the string of length, length वाले ten centimetre is rotated in horizontal circle. तो डब्ल्यू मैक्स, डब्ल्यू नहीं <laughs> ओमेगा मैक्स, मुझे पता है इसमें ये एमपी के एग्जाम में सवाल आ चुका है, आंसर दे चुका हूं, बहुत सिंपल। मैं है ना बच्चों शायद इसको है ना तीस चालीस सेकंड में कर सकता हूं। मैं आपको आइडिया डेवलप करके दे देने वाला हूं बच्चों, ये तो मेरा कर्तव्य है, कर्तव्य, और उस कर्तव्य को मैं ध्यान में रखते हुए करूंगा बच्चों, लेकिन आपको भी करना। कितना सिंपल है कि टेंशन का वही फार्मूला एम आर ओमेगा स्क्वायर। चलो टेंशन कितना है, सिंपल सी बात है, पहले लिख रहा हूं मैं, लिखने की जरूरत नहीं होती ऐसे, हाँ सीडी में डायरेक्ट करना होता है। यहां पे डायरेक्टली आप लोग कर सकते हैं, मास का कन्वर्जन ढाई सौ ग्राम है तो कैसे करोगे, ढाई सौ ten raise to minus three K G, K G में किया, कभी भी ध्यान में रखना, gram to kilogram ten raise to minus three, और शिफ्ट भी करता हूं पच्चीस ten raise to minus one. क्यों बच्चों, एक दो से क्यों शिफ्ट किया पता है ना, एक जीरो खा लिया इसलिए। उसके बाद में बच्चों स्ट्रिंग के लेंथ, लेंथ मतलब आर, क्यों बच्चों, क्योंकि गोल घूम रहा है ना, ये मेरा पत्थर है, जुम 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 गोल घूम रहा है, इसकी लेंथ उसकी रेडियस बन रही है। आ ten centimetre, centimetre to metre ten raise to minus two, तो इसको ten raise to minus one, बच्चों ये वन है ना, माइनस टू से ये गया तो समझे बच्चों, ये आपको कन्वर्जन इसी स्टेप में आना चाहिए थे, मतलब इसको खा लो। हाँ चलो तो लिखता हूं, देखो ये दस मास है मेरे पास पच्चीस गुना ten raise to minus two, R है ten raise to minus one और मल्टीप्लाई ओमेगा स्क्वायर। कितना इजी है मेरे भाई लोग, कैसे इतना इजी होता है। हाँ ये इधर आगे तो सौ होंगे, डिवाइड बाय पच्चीस करो चार, और ये ten raise to minus four, minus two, sorry नहीं सर पल्ले नहीं पड़ रहा है, चलो अपने स्टेप से करो। तो ओमेगा स्क्वायर ये टेन है बच्चों, यहाँ पे पच्चीस गुना ten raise to minus three, समझे? ये समझ में पल्ले पड़ रहा है बच्चों, ten raise to minus three क्यों, minus one minus two minus three, मतलब बच्चों ये टेन इंटू टेन रेस टू ऊपर गए थ्री डिवाइड बाय ट्वेंटी फाइव, समझ में आ रहा है अभी? ओमेगा स्क्वायर बच्चों इसको सौ करता हूं, टेन रेस टू टू करता हूं, समझ में आ रहा है? अरे एक पावर शिफ्ट किया मैंने, डिवाइड बाय पच्चीस, पच्चीस फोर जा हंड्रेड, और ये ओमेगा ये स्क्वायर या तो root four into ten raise to two, ध्यान देना है बच्चों मेरे भाई लोग, फोर का रूट टू होता है, और ये टेन रेस टू जो भी होगी इसके हाफ रखना है बाहर, मतलब फाइव रहे तो नहीं चलता, उसको शिफ्ट करना है। हमेशा रूट में जो पावर होगा टेन का वो इवन दो चार छह नहीं होता तो शिफ्ट करवा के करो।
ये बात समझ में आ रही? तो omega is equal to 20 radian per second. बच्चों यहीं पे आंसर था आपके मालूमात के लिए। जो बच्चे सही में अच्छा करवाना चाहते हैं, हाँ सर करवाना चाहते हैं, देखो कैसे, यहीं पे मुझे बताओ बच्चों, ये इधर आ गया प्लस का दस गुना दस हो गए सौ, सौ ये डिवाइड आएगा, सौ डिवाइड बाय कितने 25, चार, ये इधर आ गए प्लस, मतलब चार गुना ten raise to minus two का प्लस टू होगा। मैंने बोला ना ये पाल माइनस रहा तो इधर प्लस होता है, बस ध्यान रखना, लेकिन मल्टीप्लाई। तो इसका रूट निकालना था, दो चार का रूट दो, ये टेन रेस टू वन मतलब बीस हो गया। एक ही स्टेप में आंसर था। ये है मेथड्स बच्चों, हम लोग को ये सीईटी में पढ़ना है, एक ही स्टेप में आंसर। हाँ सर, लेकिन इसके लिए बहुत एग्जाम्पल सॉल्व करना पड़ता है। ऐसा नहीं होता है, मैं भगवान नहीं है, आप भगवान नहीं है कि बोल दिया सर ने और हो गया, नहीं, ऐसा नहीं होगा। चलो आगे बढ़ते बच्चों। <laughs> अब देखो यहां पे दिया अब मास है मेरे ख्याल से यहाँ पे, सॉरी, अ मास 500 ग्राम car takes a turn, radius दिवाला है 50 metre with a velocity of 36 kilometre per hour. बच्चों एक घंटे में मेरी गड्डी 36 किलोमीटर टर्न, मतलब इसकी स्पीड है ये उस टर्न पे। तो centripetal force, ये एग्जाम में बच्चों केरला की सीईटी में सवाल आ चुका है 2001 में, जिपमर मतलब नीट जैसे एग्जाम है 2001 2002 कंटिन्यू वही सवाल आया था। आ इंपॉर्टेंस है, हाँ बिल्कुल है। सबसे मेन बच्चों इसमें ध्यान देना है आप लोगों को कि यहाँ पे आप लोगों को पहले मास दिया, सबको पता है 500 के जी, उसके बाद में रेडियस आर दिया है 50 मीटर, स्पीड जो दिवाली है 36 किलोमीटर पर आवर। जिन बच्चे नए हैं उनको समझ में नहीं आया तो ध्यान देना है, कभी भी वेलोसिटी अगर किलोमीटर पर आवर आ गई तो उसको मीटर पर सेकंड ऐसा यूनिट है, मीटर ये ऐसा यूनिट नहीं है, तो करना है तो ध्यान देना है बच्चों, कुछ नहीं, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करना है, खत्म किस्सा। Five by eighteen, five by eighteen, five by eighteen, क्योंकि बच्चों किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करके ये करके उसको अति संक्षिप्त रूप करके दिया है। एटीन टू जा थर्टी सिक्स, टू फाइव जा टेन मीटर पर सेकंड। अब ये इतना बोल रहा हूं, इसके बाद नहीं बोलूंगा, ध्यान रखना है, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई। चलो सर फोर्स निकालो, बस होगी बात आपकी फर्जी, M V square divide by R. चलो मास कितना है आपके पास 500 है, वी कितना है 10, 10 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय आर कितना है 50, ये हो गए 100, सॉरी जीरो जीरो गेट भी कैंसिल, फाइव ये टेन, मतलब बच्चों F is equal to ten Guna ten raise to to, मतलब 100 गुना दस हजार। इतना सिंपल एग्जाम्पल है बच्चों। शायद आप लोग अगर इसको डायरेक्टली करते तो डायरेक्टली आंसर मिल जाता, डायरेक्ट आंसर मिलता है बच्चों एक ही स्टेप में, ये स्टेप करने की जरूरत नहीं होती है, आप लोगों को समझ में आना चाहिए।
चलो नेक्स्ट फिफ्थ और सिक्स नंबर का सवाल सॉल्व करना है आपको। चलो फटाफट यार, मुझे आंसर चाहिए, मैं देख रहा हूं आंसर सभी के। चलो हाँ चलो, तो सबसे पहले एक क्वेश्चन है आपके पास पांच नंबर का, हंड्रेड के जी मतलब मास हंड्रेड के जी मतलब जब गड्डी आपके पास कार, देखो hundred K G car is moving with a maximum velocity है ऑफ नाइन मीटर पर सेकंड। कितनी स्पीड है? Nine metre per second. Cross a circular track of radius दिवाला thirty metre. The maximum force of friction between the road and car is, ये पीएमटी, पहले पीएमटी एग्जाम होती थी, हाँ सीईटी थी वो, दो हज़ार का क्वेश्चन है। बहुत सिंपल हल्का सा क्वेश्चन है। सबसे पहले मास है मेरे पास देखो हंड्रेड, ये आपको लिखने की जरूरत नहीं, मुझे आपको समझा के देना है, आप डायरेक्ट कर सकते हो। स्पीड मैक्सिमम दिवाली है 90 मीटर पर सेकंड, रेडियस दिवाला 30 मीटर। आपको फ्रिक्शनल फोर्स मतलब यही निकालना है, M V square divide by R. क्यों बच्चों? सर्कुलर ट्रैक है ना, सर्कुलर मतलब गोल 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 घूम रहे, नहीं तो बच्चे के दिमाग घूम जाता। फ्रिक्शन फोर्स मतलब F is equal to mu N, ये लगाओ क्या? ना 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 भैया, सर्कुलर है ये, फ्रिक्शन के कारण फोर्स तैयार है। कौन सा तैयार हुआ है फ्रिक्शन के कारण? सेंट्रिपिटल। तो इस बात पे उलझाना मत मेरे भाई लोग। तो मास है हंड्रेड, वी है नाइन, नाइन का स्क्वायर होता है एट्टी वन, डिवाइड बाय आर ये है थर्टी, ये जीरो ये जीरो मर गए बच्चों, ये होगा थ्री टू जा और सेवन जा, मतलब बच्चों F is equal to twenty seven multiply ten two seventy हो गया भैया। इतना सिंपल सर, सही में इतने सिंपल होते हैं एग्जाम्पल? हाँ मैंने बोला आपको दस एग्जाम्पल होंगे, और हम लोग पहले दस एग्जाम्पल को कॉन्सेंट्रेट करें, बाद में पंद्रह जो होते हैं मैंने आप लोगों को एक वीडियोस बना के दिया कि एग्जाम कैसी होती है, कौन से लेवल पे एग्जाम होती है, जेडब्ल्यू कैसे होते हैं एग्जाम्पल, नीट के एग्जाम्पल कैसे होते हैं, सब कुछ बोला है मैंने आपको, टेंशन मत लेना। नेक्स्ट बच्चों सवाल है आपके लिए मेरे भाई लोग, अब मोटरसाइकिल है, ड्राइवर डबल इट्स वेलोसिटी, उसकी वेलोसिटी डबल कर दी, when he is having a turn the force exerted outward will be outward. देखो एफएमसी कौन सी एग्जाम है बच्चों? आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज जो है बच्चों, ये है आपकी नीट एग्जाम, आपकी कन्वर्ट हो गई, अच्छी बात है। ये ऑलरेडी सवाल हो चुका है, ओनली अलग तरीका है। ये एग्जाम में पहले पूछा था, दूसरा बार अलग तरीके से पूछा, बाकी कुछ नहीं। कैसे सर? देखो formula F is equal to M V square dot by R, तो एम का और आर का कोई रिलेशन नहीं, क्यों? क्योंकि वेलोसिटी के बारे में बताया गया, तो ये वी स्क्वायर, तो एफ उसको कहा है डबल, डबल का स्क्वायर होता है फोर, तो 4 time C option is correct होगा। मेरी बात समझ में आ रही है? ये पहले सी था ऑप्शन, अभी भी सी है। वेरी गुड। तो बच्चों आज dinesh sir का थोड़ा सा पर्सनल प्रॉब्लम होने के थोड़े बाहर है, इसलिए क्वेश्चन उन्होंने आज का वीडियो नहीं डाला, लेकिन सर डालते रहेंगे। तब तक मैं आप लोगों को कंटिन्यूसली फ्लो की तरफ बढ़ाने का काम कर रहा हूं। तो शेयर करना वीडियो को, ज्यादा से ज्यादा लाइक करना। इसके बाद के जो एग्जाम्पल वो सॉल्व करके देना। कल के एग्जाम्पल आपको पिन करके मिलने वाले हैं। मैं थोड़ा बाहर था, मैं भी खुद इसलिए नहीं बनाया, लेकिन आपको उसकी वीडियो के नीचे पिन करूंगा मैं उसके कमेंट में आंसर। तो चलो बच्चों बाय करते हैं, शेयर करना मैक्सिमम। Eklavya batch पूरे महाराष्ट्र में होना चाहिए और आप कर सकते हैं, आपके अंदर इतनी हिम्मत है बच्चों। आप इतना शेयर करो हर WhatsApp group, Telegram group, Facebook group, जहां जहां कर सकते वहां करो। चलो thank you and best luck for your study.
Hello बच्चों, जैसे कि आप लोगों को सॉल्व करने के लिए मैं एग्जांपल दे रहा हूं, जो एग्जांपल आपके लिए ये क्वेश्चन है। पहला है, कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चंस दे रहा हूं, जानबूझकर दे रहा हूं थोड़ा। The force required to keep the body in uniform circular motion, है ना, कोई बॉडी है यूनिफॉर्म circular motion है तो कौन सा force required, centripetal, centrifugal, frictional force, braking force, ये बताना है आपको, ठीक है। उसके बाद में a vehicle moving on a horizontal road may be throw outward due to the gravitational force, normal, normal force, frictional force between the tire and road, and lack of proper centripetal force. Select the wrong statement. चलो फटाफट फटाफट आंसर देना है, ऐसे नहीं है ओनली देख के नहीं जाना है भाई। चलो फटाफट कितने बच्चे आंसर दे पा रहे। उसके बाद में व्हीकल मूविंग ऑन अ चलो देखो, centrifugal force has same magnitude as that of the centripetal force. मैंने आपके कल के आंसर कमेंट बॉक्स में पिन करके रखे, देखो चैट बॉक्स में आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। मैंने चैट बॉक्स में 27 का बी आंसर, 28 का ए आंसर है, 29 का डी आंसर है और 30 का बी और 31 का बी आंसर है, ठीक है। और कुछ बच्चे बोल रहे थे सर एक्सप्लेन करके दो, तो आप लोगों को बच्चों इसके लिए मैं स्पेशल एक सेशन रखना पड़ेगा। उसके बाद में देखना आप लोगों को, देखो select the wrong statement, centripetal force has same magnitude as that of the centripetal force, B a centrifugal force is along radius away from center, centrifugal force exists in inertial frame of reference, centrifugal force is called a pseudo force, its origin cannot be explained. 35 देखो, important consequence of centrifugal force is that the earth is, ठीक है। आप लोगों को थोड़ा सा ऐसा क्वेश्चन लगता होगा कि ये ग्रेविटेशन फोर्स का है ना, ग्रेविटेशनल। क्यों बच्चों? क्योंकि अर्थ कहाँ फ्लैट होती है क्या है, ये आपको सॉर्ट करना है। मैं ज्यादा यहाँ पे discuss. Fats can be separated from milk cream separated because cohesive force, gravitation force, gravitational force और विस्कस फोर्स, ठीक है। उसके बाद में ये सवाल आप लोग फटाफट फटाफट सॉल्व कर सकते हो, आपके लिए जवाब देना है, मैं आपको पिन करके इसके जवाब आंसर दे दूंगा, ठीक है ना।
जब भी वीडियो खत्म होने के बाद इसका पेन, क्योंकि अभी फिलहाल मैं आप लोगों को ओनली ये प्रैक्टिस के लिए एग्जांपल है। देखो 39 40 ये सॉल्व करने के लिए न्यूमेरिकल विधि वाले रेसिंग कार, ठीक है। तो ये बच्चों आप लोगों के लिए टारगेट है। सॉरी थोड़ा सा यहाँ पे फोर्टी वन फोर्टी टू, ठीक है, ओके। तो ये देखो फोर्टी थ्री है और फोर्टी फोर, इतने सवाल आप लोगों को सॉल्व करने थे, ठीक है। ये है आज का आपका टारगेट। तो बच्चों ऐसे ही मिलते रहेंगे, आप लोगों को शेयर करना, लाइक करना नहीं हो तो भैया सब्सक्राइब भी करना। चलो thank you and best of for your study.